Hello and welcome to Gulshad academy. मेरा नाम Gulshad Ansari है। लास्ट वीडियो में मैंने आपको बेसिक वॉल क्रिएट करना सिखाया था और इस वॉल में कुछ लेयर्स भी ऐड किए थे हमने, जैसा आप यहाँ पर देख सकते हैं। और अगर मैं इसको थ्री डी में दिखाऊं आपको तो ये इस तरह की कुछ बेसिक वॉल्स होती हैं जो कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में सिखाया था। अगर आपने वो वीडियोज़ नहीं देखी हैं लास्ट वाली तो वो वीडियो ज़रूर देख लें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। देखिए इस तरह की लेयर्स मैंने ऐड करना इसमें आपको बताया था लास्ट वीडियो में। तो अब मैं इसमें आपको आगे बताऊंगा डोर विंडोज़ कैसे इंसर्ट करेंगे इसमें अपने प्रोजेक्ट में हम। बहुत इजी है, कैसे करेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जैसे अभी मैं यहाँ पर ग्राउंड फ्लोर पर हूँ, आप देख सकते हैं, और मुझे यहाँ पर कहीं भी अपने प्रोजेक्ट में डोर लगाना है या विंडो लगाना है। ये हमने बेसिक वॉल क्रिएट कर रखी है। तो डोर या विंडो लगाने के लिए हमारे पास वॉल का होना ज़रूरी है, तभी आप डोर या विंडो इंसर्ट कर पाएंगे। जैसे सिंपल तरीका है बिल्कुल, आर्किटेक्चर टैब में यहाँ पर मैंने क्लिक किया डोर, और कहीं पर भी मैं प्लेस करता हूँ तो प्लेस हो जाएगा वॉल में। अब कर्सर इधर उधर करेंगे तो चेंज भी होगा इसका, अगर अंदर लेना है बाहर लेना है कैसे भी बाद में भी कर सकते हैं अगर एक बार प्लेस कर दिया। और आप हैंड टू हैंड देखेंगे इसमें जो डायमेंशन आपको शो हो रही है वो टेम्परेरी डायमेंशन है डोर के सेंटर से, इधर कितनी साइड में है, ऊपर कितनी है, नीचे कितनी है, जहाँ कहीं भी लेके जाएंगे, जैसे यहाँ पर लेफ्ट में इतनी डायमेंशन, राइट में, बाद में भी आप इसको इधर उधर मूव कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो डोर यहाँ पर जो आ रहा है, अभी हमने यहाँ पर प्रॉपर्टीज़ पैलेट में अगर देखेंगे हम तो यहाँ पर डोर्स की जो प्रॉपर्टीज़ है ये हमारे पास कुछ टाइप के डोर हैं। और भी डोर आप कहीं से भी ला सकते हैं, डाउनलोड भी कर सकते हैं, और फैमिली भी लोड कर सकते हैं, और कस्टम डोर भी बना सकते हैं। धीरे धीरे आगे सब कुछ सिखाया जाएगा। अगर सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब कर लें अपकमिंग वीडियोज़ के लिए। तो यहाँ से कोई सा भी जो भी आप डोर बनाना चाहते हैं उसको सिलेक्ट कर लेंगे, यहाँ से सिलेक्ट हो जाएगा। और एडिट टाइप में अगर जाएंगे तो यहाँ पर कुछ इसके अंदर प्रॉपर्टीज़ होती हैं। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो इनमें से जैसे आपको इसके डोर की हाइट चेंज करना है तो यहाँ पर डोर की हाइट चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर विड्थ, जैसे अगर आप वो डोर की विड्थ चेंज करना चाहते हैं कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये जो डोर्स बनाए बनाए हैं प्री डिफाइंड फैमिली होती है revit में आती है ये। और अगर किसी के पास में नहीं आ रही है तो नीचे जो डिस्क्रिप्शन में Facebook Group का लिंक दिया हुआ है, Facebook Group ज्वाइन करें और वहाँ पर मैं लिंक दे दूँगा। सभी तरह की लाइब्रेरीज़ आपको वहाँ पर मिल जाएगी, प्री डिफाइंड जो ऑटोडेस्क की ही लाइब्रेरी होती है वो। तो यहाँ से आप जैसे अगर इसका डोर का साइज़ चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पर जो साइज़ है वो तो ले ही सकते हैं। अगर इनमें से नहीं लेना चाहते तो आप डुप्लीकेट पर क्लिक कर लें और यहाँ पर उसको नाम दे दें। जो साइज़ का आप बना रहे हैं चाहे वो नाम दे सकते हैं या अपने हिसाब से D one, D two, D three जो भी आप उसको टैग देना चाहते हैं उसके नाम से आप यहाँ पर नाम दे देंगे। जैसे मैं यहाँ पर डी वन कर लेता हूँ, मैं यहाँ पर डोर रखना चाहता हूँ डी वन, ये डोर का नाम आ गया डी वन। अब यहाँ पर जैसे इसकी हाइट सात फीट है तो मुझे सात फीट रखनी है, विड्थ रखनी है मुझे तीन फीट तो मैंने यहाँ पर तीन फीट कर दिया, या ज़्यादा जितनी भी है वो कर लेंगे। तो आपको पता होना चाहिए, अगर आप बाद में इसकी स्केड्यूल बनाएंगे तो डी वन कितने साइज़ का है, कितने पीसेस हैं, वो सारी क्वांटिटी शेड्यूल में निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पर ये मैंने ले लिया है। उसके बाद अप्लाई ओके बटन पर क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर मैं कहीं भी डोर प्लेस करूँगा, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पर प्लेस करना है, मैंने क्लिक कर दिया तो डोर प्लेस होते ही ये टेम्परेरी डायमेंशन दिखा रहा है। यहाँ पर भी, यहाँ पर भी अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो आप इसको चेंज कर सकते हैं। ये यहाँ से यहाँ तक है, डोर के सेंटर से यहाँ तक। नहीं तो आप इसमें इसको क्लिक करके यहाँ से चेंज भी कर सकते हैं। आप सेंटर से नहीं लेना चाहते, यहाँ से लेना चाहते हैं तो यहाँ से ये वॉल के सेंटर, वॉल का सेंटर भी नहीं लेना चाहते तो वॉल का भी आप ये वाले ले लेंगे। लेकिन ये बाय डिफ़ॉल्ट वॉल का जो है ना सेंटर पिक कर रहा है। अब वॉल का फेस पिक करने के लिए हमें क्या करना होता है, मैं एस्केप से बाहर चल जाता हूँ। अब यहाँ पर जैसे डायमेंशन का है, क्विक एक्सेस मेन्यू बार में डायमेंशन, अलाइन डायमेंशन, या फिर आप यहाँ पर देखेंगे एनोटेट में होता है अलाइन डायमेंशन। तो जब हम वॉल देखते हैं तो यहाँ पर हमें वॉल का सेंटर पिक करता है ये डायमेंशन जब लेते हैं, ये कर तो ये वाला भी रहा है, लेकिन अगर मैं यहाँ पर कर देता हूँ वॉल फेसेस तो ये क्या करेगा, वॉल का फेस ईजिली पिक करेगा फिर, ठीक है। तो मैं यहाँ पर अगर क्लिक करता हूँ और इसको मैं वॉल के फेस तक रखना चाहता हूँ, और अगर नहीं भी आता है तो आप टेप यूज़ कर सकते हैं। टेप प्रेस करेंगे ना एक बार तो ये इसके इसके ऊपर कर्सर ला के ना फेस के ऊपर टेप प्रेस करेंगे और छोड़ देंगे तो यहाँ पर ये दिखा रहा है वॉल के फेस से, इस वाले फेस से और डोर के यहाँ तक कितनी डायमेंशन है, इतनी है। आप इसको कितनी करना चाहते हैं, जैसे पच्चीस फीट करना है तो पच्चीस फीट कर दिया तो यहाँ पर ये डोर लग गया और ओपनिंग भी आ गई। और डोर को सिलेक्ट करके यहाँ पर ये फ्लिप कंट्रोल मिल जाएंगे आपको, आप इसको ऐसे फ्लिप कर सकते हैं, ऐसे फ्लिप कर सकते हैं। और अगर आप इसको थ्री डी में देखेंगे, मैं यहाँ पर चलता हूँ डिफ़ॉल्ट थ्री डी व्यू, तो यहाँ पर ये डोर लग गया, ठीक है। कस्टम डिज़ाइन के कैसे भी डोर्स किसी भी साइज़ के हम बना सकते हैं revit में। ये तो इसकी एक बनी बनाई फैमिली होती है जिसको मैं यहाँ पर यूज़ करना आपको बता रहा हूँ। अब जैसे ये डोर है तो डोर लग गया, आप कभी भी इसको चेंज भी कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं डी वन नहीं लगना था ये, आपने यहाँ पर डी टू डी थ्री या कोई भी साइज़ के ले रखे हैं, आप चेंज करेंगे तो साइज़ चेंज हो जाएंगे। और ये अपडेट आपको प्लान में भी ऑटोमेटिक हो जाएगा, इसका साइज़ जो भी होगा यहाँ पर अपडेट होता रहेगा, या सेक्शन या एलिवेशन जो भी है सब जगह इसका अपडेट हो जाएगा। तो जैसे ये डी वन हो गया तो यहाँ पर ये डी वन आ जाएगा। तो जैसे मैं डोर प्लेस कर रहा हूँ तो मैंने यहाँ पर क्लिक किया आर्किटेक्चर टैब में डोर, तो यहाँ पर एक ऑप्शन होता है टैग ऑन प्लेसमेंट, इसको ऑन कर देंगे हम। और जब यहाँ पर डोर प्लेस करेंगे कहीं पर भी तो यहाँ पर क्या करेगा ये, एस्केप प्रेस कर देता हूँ मैं कपल ऑफ टाइम्स, तो यहाँ पर ये टू नंबर दिखा रहा है। ये टू नंबर कहाँ से है, अगर मैं डोर सेलेक्ट करता हूँ तो इसने टू नंबर यहाँ से लिया है जो मार्क में है। तो जैसे मैंने यहाँ पर डी टू कर दिया मार्क में, आगे कस्टम टैग बनाने बताऊंगा। अभी जो बाय डिफ़ॉल्ट जो डोर का टैग होता है वो यहाँ से मार्क से लेता है, जो मार्क में वैल्यू डली होती है वो यहाँ पर ये इसको ले लेगा। अब अगर मैं नेक्स्ट डोर लगाऊंगा तो ये खुद ही बाय डिफ़ॉल्ट इसको क्या करेगा, डी थ्री कर देगा, क्योंकि हमने चेंज कर दिया था डी टू, ये डी थ्री कर देगा। लेकिन हमने यहाँ पर लिया हुआ है इसमें डी वन, तो यहाँ पर डी वन चाहिए तो इसके लिए हम कस्टम टैग बनाएंगे, वो आगे वीडियोस में आपको स्टेप बाय स्टेप सीखने को मिलेगा, तो वीडियो पर बने रहें। यानी कि इस वीडियो में नहीं सिखाया जाएगा, आगे अपकमिंग वीडियोज़ में सिखाया जाएगा, क्योंकि मैं कंप्लीट सीरीज़ बनाता जा रहा हूँ revit की, और बीच बीच में आपको इस छोटे छोटे टास्क दिए जाएंगे प्रोजेक्ट से रिलेटेड। तो यहाँ पर ये डोर लग गए देखिए, और थ्री डी में जाएंगे तो यहाँ पर इस तरह से देखने को मिलेंगे।
और अगर एलिवेशन में भी देखेंगे, जिस एलिवेशन में भी दिख रहे होंगे ये, तो वहाँ पर आपको नज़र आ जाएंगे ये डोर लगे हुए। जैसे यहाँ पर मैं गया ईस्ट में तो ये रहे। और यहाँ पर मैंने इसको सिलेक्ट किया, यहाँ पर अगर आप देखेंगे सिल हाइट ज़ीरो फीट ज़ीरो इंच, तो आप सिल हाइट चेंज कर सकते हैं। जैसे मुझे दो फीट ऊपर से लगाना है तो डोर दो फीट ऊपर चला जाएगा। सिल हाइट नहीं तो इसकी हेड हाइट भी होती है। यहाँ पर अगर आप हेड हाइट से मैनेज करना चाहते हैं तो यहाँ पर एट फीट हेड हाइट या सिल हाइट ऑटोमेटिक चेंज हो जाएगी एट फीट, क्योंकि यहाँ से एक फीट हो जाएगी, वहाँ से ऊपर से आठ फीट हो जाएगी। या ज़ीरो कर देंगे सिल हाइट तो बिल्कुल ये जिस जो लेवल पर आपने रखा है ग्राउंड फ्लोर पे बिल्कुल वहीं पर आ जाएगा ये। इसी तरह से सेम प्रोसेस है विंडो लगाने का। यहाँ पर मैंने क्लिक किया विंडो, यहाँ से आप कोई भी विंडो ले सकते हैं। यहाँ पर आपको डिफरेंट टाइप्स की विंडोज़ मिल सकती हैं। ये टेम्पलेट में बाय डिफ़ॉल्ट है, ये वाली विंडो कोई भी आप लगा सकते हैं। ऐसे ही देखिए इसमें भी इन्होंने दिया हुआ है, ओपनिंग वाली विंडो है इस तरह की जिसमें डोर लगे होते हैं, स्लाइडिंग वाली नहीं है। आप इसको फ्लिप करना चाहते हैं तो फ्लिप भी कर सकते हैं ऐसे। इसको सिलेक्ट करके साइज़ चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पर एडिट टाइप में जाएंगे और डुप्लीकेट पर क्लिक करके अपने हिसाब से वही size W one W two three जो भी आप लेना, नाम देना चाहते हैं इसको नाम दे सकते हैं। और यहाँ पर इसके साइज़ वगैरह अगर चेंज करना चाहते हैं तो साइज़ भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर अगर आप देखेंगे इसकी विड्थ कितनी है, कितनी आपको चाहिए, हाइट कितनी है, कितनी आपको इसमें चाहिए, अपने हिसाब से मेंटेन कर लेंगे जो भी करना है। और यहाँ पर कुछ बने बनाई साइज़ ऑलरेडी हैं, आप चाहें तो वो ले सकते हैं। तो इसको सिलेक्ट करेंगे, यहाँ से भी साइज़ चेंज कर सकते हैं जो भी चेंज करना है, जैसे फोर्टी एट सिक्सटी, ये फोर्टी एट सिक्सटी की हो जाएगी। और अगर आप इसको थ्री डी में देखेंगे तो यहाँ पर ये विंडो इस तरह की लगी हुई मिलेगी। और अगर एलिवेशन में देखेंगे ये आ जाएगी। तो देखिए अगर आप इसको अलाइन करना चाहते हैं तो वैसे भी अलाइन कर सकते हैं, कैसे भी मूव करके रख दो, या फिर हमें पता है जो हमने डोर लगाया है उसकी हाइट कितनी है, आठ सात फीट, सात फीट की हाइट का डोर था तो सात फीट की हाइट है। तो मैं अगर इसको भी सिलेक्ट करूँगा ना विंडो को, सेम इसमें भी प्रोसेस वही है, सिल हाइट और इसमें भी हेड हाइट वगैरह का ऑप्शन आपको मिल जाता है यहाँ पर। तो इसमें आप अगर डाल देते हैं यहाँ पर हेड हाइट सात फीट, सात फीट डाला मैंने, तो ये इसके अलाइन हो गया। देखिए इस डोर के अलाइन विंडो हो गई है यहाँ पर। और थ्री डी में भी देखेंगे तो देखिए इस तरह से लग जाएगी, और प्लान में भी देखेंगे तो इस तरह की विंडो ये नज़र आ जाएगी। इसका भी टैग प्लेसमेंट कर सकते हैं अगर आप करना चाहते हैं टैग ऑन प्लेसमेंट। यहाँ पर जहाँ कहीं भी आपको विंडो लगानी है क्लिक कर देंगे, लगा देंगे। तो ये फिफ्टीन, ये फिफ्टीन नंबर कहाँ से लेगा, इसको भी अगर मैं सिलेक्ट करता हूँ तो इसने इसका फिफ्टीन नंबर कहीं और से लिया है, यहाँ पर कोई ऐसी वैल्यू नहीं है क्योंकि मार्क में तो टू है और यहाँ पर इसने फिफ्टी दिखाया है, फिफ्टीन। तो ये विंडो का टैग है, जो बाय डिफ़ॉल्ट टैग में वैल्यू ली हुई है वो आपको यहाँ पर मिल जाएगी। और अगर मैं यहाँ पे देखता हूँ एडिट टाइप में कोई फिफ्टीन नंबर डला हुआ है क्या, ये रहा टाइप मार्क में फिफ्टीन वैल्यू है। अगर आप यहाँ पर इसको चेंज कर देंगे डब्लू वन अप्लाई ओके, तो ये डब्लू वन हो जाएगा। नहीं तो हम अपनी कस्टम टाइप्स के टैग्स बनाएंगे अपने हिसाब से, प्रोजेक्ट के हिसाब से, जैसे भी करना है वैसे बनाएंगे। इस तरह के नहीं चाहिए आपको, सर्किल में चाहिए तो सर्किल में बन जाएंगे, इस तरह में चाहिए तो इस तरह में बन जाएंगे, वो हमारे ऊपर डिपेंड करता है, जैसा हमारा स्टाइल है, जैसे हम करना चाहते हैं ऐसा आ जाएगा। तो इसको सिलेक्ट करेंगे, देखिए इसका भी अगर हमें हेड, इसकी जो हेड हाइट है ऊपर का लेवल जो है वो सेम करना है तो इसको भी सिलेक्ट करके हम यहाँ पर नीचे जाएंगे और यहाँ पर इसको भी हम सात फीट कर देंगे।
सात फीट, तो ये बिल्कुल इसके अलाइन हो जाएगा। एलिवेशन में देखेंगे तो देखिए, अब इसको आप या तो इसका हेड ऊपर की, ऊपर का लेवल सही कर सकते हैं या इसका सिल हाइट, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, क्योंकि इस विंडो की हाइट इसके बराबर नहीं है, इस विंडो की हाइट कम है। और थ्री डी में देखेंगे तो इस तरह। इसमें फ़ायदा यही है, आप जैसे थ्री डी में सिलेक्ट किया मैंने, किसी को डिलीट कर दिया, इसको सिलेक्ट किया, डिलीट कर दिया, तो यहाँ पर डिलीट हो गया थ्री डी में। लेकिन ग्राउंड फ्लोर में देखेंगे तो यहाँ से भी डोर गायब, एलिवेशन में देखेंगे तो यहाँ से भी डोर गायब, और वॉल एज इट इज़ आ गई। ऐसा नहीं कि हमने डोर डिलीट करा तो वॉल की ओपनिंग जो थी वो रह गई, नहीं, वो भी ख़त्म हो जाएगी, वॉल आ जाएगी वापस से। तो देखिए बहुत इजी है। अब मैं इसमें आपको बताता हूँ कि जो यहाँ पर डोर विंडो आ रहे हैं इनसे अलग अगर आप लाना चाहते हैं तो कैसे लाएंगे। कहीं भी आपके फोल्डर में रखी हो सकती है, कहीं से आपने डाउनलोड की है या आपने कस्टम बनाई है, तो वो उसको कैसे लाएंगे। सिंपल है, जैसे मैंने डोर पर क्लिक किया तो यहाँ पर मिलता है लोड फैमिली। लोड फैमिली पर जाएंगे तो यहाँ पर हमारे पास में प्री डिफाइंड फैमिली आती है जब हम इंस्टॉल करते हैं, कहीं से भी डाउनलोड करके revit इंस्टॉल करें। किसी किसी की नहीं भी होती है, जब इंस्टॉल करते हैं तब ये फैमिली नहीं आती है, तो वो Facebook Group ज्वाइन करें, वहाँ पर लिंक मैं दे दूँगा, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं ईज़िली। तो कहाँ पर फैमिली होती है हमारी ये बाय डिफ़ॉल्ट, तो ये हमारे पास फैमिली होती है प्रोग्राम डाटा ऑटोडेस्क, और ऑटोडेस्क फोल्डर में यहाँ पर नीचे अगर आपने revit 21, 22, 23, 24 जो भी डाला हुआ है उसी फोल्डर में जाएंगे, लाइब्रेरीज़ में जाएंगे, और ये मैट्रिक होती है, ये इंपीरियल में जाएंगे, और जैसे डोर्स चाहिए तो डोर्स के ही फोल्डर में जाना होगा, और यहाँ पर जैसे कॉमर्शियल डोर्स मिल जाएंगे, अगर क्लिक करेंगे तो आपको प्रीव्यू यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, जो भी आप ओपन करना चाहते हैं ओपन कर सकते हैं। यहाँ से बैक जाएंगे वापस, और रेसिडेंशियल में देखेंगे तो यहाँ से रेसिडेंशियल है, ये जो भी आपको चाहिए वही मिल जाएगा, और कुछ बाहर भी पड़े हुए हैं, ये इनमें से ले सकते हैं। तो लोड करने का तरीका हर फैमिली का यही रहेगा, आप लोड फैमिली में जाएंगे और उसको लोड कर लेंगे जिस फोल्डर में भी रखा हुआ है। लेकिन बाय डिफ़ॉल्ट जो फोल्डर होता है वो यही होता है, सी ड्राइव में, प्रोग्राम डेटा में, ऑटोडेस्क में, आर बी टी, लाइब्रेरीज़ और इंपीरियल या मैट्रिक जो भी आप कर रहे हैं, और बहुत सारी कंट्रीज़ के फोल्डर वहाँ पर आ जाते हैं, जैसे ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, यूएस, ठीक है। तो जिस स्टैंडर्ड पर भी आप काम कर रहे हैं तो उस स्टैंडर्ड की फैमिलीज़ भी वहाँ से मिल जाएंगी। तो यहाँ पर मैंने नॉर्मल जो लाइब्रेरीज़ में इंपीरियल में डोर्स में थी उनमें से कोई सी भी मैं रेसिडेंशियल में से कोई सी भी एक मैं यहाँ पर लाना चाहता हूँ, जैसे ये वाली लाना चाहता हूँ फॉर एग्जांपल, इसी को मैंने सेलेक्ट कर लिया और ओपन कर लिया। और यहाँ पर ये इसके साइज़ हैं, टाइप्स हैं इसके, आप किस सारी लेना चाहते हैं तो सारी ले सकते हैं, कुछ सेलेक्टेड है तो उसको सेलेक्ट करके ओके बटन पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर लोड हो जाएंगी। ये अपग्रेड करेगा क्योंकि मैंने 2021 वर्जन की मैं यहाँ पर लोड कर रहा हूँ और मैं वर्जन यूज़ कर रहा हूँ 2024, तो उसको फर्स्ट टाइम अपग्रेड कर लेगा। तो जैसे मैंने यहाँ पर क्लिक किया कहीं पर भी ये आ गया, और यहाँ पर भी टेम्परेरी डायमेंशन दिखा रहा है, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं जैसे मैंने आपको बताया है। तो यहाँ पर ये देखिए ऐसे दिख जाएगा, लेकिन यहाँ पर डोर के हैंडल्स नहीं दिख रहे हैं, क्यों नहीं दिख रहे? क्योंकि हमारा जो डिटेल लेवल है यहाँ पर अगर हम देखेंगे बाय डिफ़ॉल्ट मीडियम हो रहा है। अगर मैं यहाँ पर फाइन कर देता हूँ तो देखिए डोर के हैंडल आ जाएंगे, क्योंकि हर जगह पर सारी डिटेल्स नहीं दिखाई जाती, कहीं पर फाइन डिटेल दी जाती है, कहीं पर मोटी मोटी डिटेल दी जाती है, तो ये आपके ऊपर ही डिपेंड करेगा। तो आप अपने हिसाब से लोड कर सकते हैं फैमिली। और फैमिलीज़ तो बहुत जगह से मिल जाती है, ये तो प्री डिफाइंड फैमिली है जो ऑटोडेस्क के साथ में आती है सॉफ्टवेयर के, यानी कि अदरवाइज़ आप किसी भी कंपनी का प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हैं तो वो भी अपनी फैमिलीज़ प्रोवाइड कर देते हैं, या फिर बहुत सारी वेबसाइट्स हैं जहां से आप फैमिली कस्टम टाइप्स की उठा के यहाँ पर ला सकते हैं, या फिर खुद भी बना सकते हैं, जो कि मैं आगे इसमें आपको सिखाने वाला हूँ सारी चीज़ें। तो ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही या नहीं रही, तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको छोटा सा टास्क दूंगा, डोर विंडो वॉल को यूज़ करके आपको क्या करना है, मैं एक छोटा सा टास्क दूंगा, उसको पूरा करना है और Facebook Group पर पोस्ट करना है और अपने फ्रेंड्स के साथ में भी शेयर करना है। और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। डेली आपको इस तरह की वीडियोज़ मिलती रहेंगी लेटेस्ट। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ में। Thank you.